और सुकदेव जी महाराज ने परिक्षत से कहा महाराज यह जो व्यक्ति है यह अपना आधात जीवन एक विशे में व्यतीत करता है निद्रया हियते नक्तम व्यवा ये नचोबावया दिवा चार थे हया राजन तुटुम्ब भरने नवा व्यक्ति का आधा जीवन एक विशे में वीत जाता है एक विशे मतलब आधा जीवन हम सोने में बिता देते हैं यदि भगवान ने हमें उम्रदी है साथ वर्ष तो हम तीस वर्ष सोते हैं उम्रदी है चालीस वर्ष तो बीस वर्ष सोते हैं उम्रदी असी वर्ष तो चालीस वर्ष सोते हैं निद्रया हियते नक्तम आधा जीव थे हया राजन जब दिन होता है तो हम पैसे की पीछे भागते हैं कि पैसा कमा लें चलो वो भी ठीक है थोड़ा बहुत समय मचा तो खाने कमाने और अपने परिवार को दे देते हैं लेकिन जिस कारिय के लिए हम आये थे वो कारिय हमारा छूटी ही जाता है किस कारिय के लिए आये थे कहा हम भजन के लिए आये थे भजन की अतिरत्न हम सब करते हैं सिवाए भजन के तो नित्रया हियते नक्तम्यवा ये नचवावया दिवाचार थे हया राजन कुटुम्ब भर ले नवा आधा जीवन सोने में आधा जीवन खाने कमाने और परिवार में व्यतीत कर देते हैं आये थे हरी भजन खों ओटन लगे कपास चौबीस घंटे मैं से हम एक घंटा भी भगवान का कीरतन नहीं करते और एक घंटा तो बहुत जादा है एक घंटा का आधा तीस मिनिट भी नहीं करते वो भी जादा है पंद्रा मिनिट भी नहीं करते वो हभी जादा है साड़े साथ मिनिट भी नहीं करते और वो भी जादा है साड़े तीन मिनिट भी नहीं करते भजन पर व्यक्ति को यदि हम इस संसार में आये हैं तो कम से कम थोड़ा बहुत भजन तो करना चाहिए क्योंकि इस संसार में हमारे साथ जाने वाला केवल भजन है और कुछ नहीं जाता एक बड़ा सुन्दर भाव आता है शास्त्रों में धनानी भूमव पशवस्च गोश्ठे नारी ग्रहत द्वारी सुता इश्मसाने देहस्चितायां परलोक मारके धर्मा निगो गच्छती जीव एका मनुष्यका जीवन बड़ा कीमती है हम सोचते हैं कि जब हम मृत्यू को प्राप्त होंगे तो जो धन हम जोड़ जोड़ के रख रहे हैं वो धन हमारे साथ जाएगा पर आपने किसी को धन बांध करके ले जाते हुए देखा है देखा है? हाँ या ना? देखा है? आपने देखा है? देखा है? नहीं क्योंकि अपना धन जो हम जोड़ते हैं वो हमारे साथ नहीं जाता धनानी भूमव भूमी प्रत्वी हमारी प्रॉपर्टी है हमारे पास इतने बीघा जमीन है इतने एकड जमीन है तो क्या लाद के ले जाओगे उपर? ले जाओगे? नहीं धन नहीं जाता भूमी नहीं जाती बाहन नहीं जाते अरे हमारे पास तो तीस लाग की गाड़ी है अरे उसके पास तो सतर की है उसके पास तो एक करोड की है तो गाड़ी बांध के ले जाओगे बताओ, जाना तो उसी में है ना, लकडी में, अर्थी में कुछ भी हो, चारतर खड़ा कर लो, पर के उसी में उड़के जाओगे हाँ या ना, नहीं धन यहीं रह जाता है, भूमी यहीं रह जाती है, बाहन यहीं रह जाते है अब आप सोच रहे होगे चलो धन नहीं गया भूमी नहीं गयी बाहन नहीं गये पत्नी साथ जाएगी तो ध्यान रखना पत्नी भी साथ नहीं जाती नारी ग्रहत द्वारी पत्मी घर के द्वार तक जाती है जादा से जादा आंगन तक जाएगी उससे जादा इस मसान तक जाएगी मरघड तक जाएगी वो भी लोट किया जाती तो नारी ग्रहत द्वारी पत्मी घर के द्वार तक सुता इस मसाने को, सुता कहते हैं पुत्र को, संतान को, तो संतान साथ जाती है, जाती है, नहीं जाती है, संतान कहां तक जाएगी, इस मसाने, इस मसान तक, और इस मसान में भी आग लगा देती हैं हमको, अपनो सुतो मुखो लूघर दई है अपनो सुतो लूघर समझते हो बताओ लूघर समझते हो नहीं समझते लूघर कहते हैं चूला तो जानते हो न चूला चूले में भोजन पकाते समय लकडियां लगाई जाती लगाते हैं न वो गर्म लकडी अंगार वाली लकडी उसको दे हातों में कहते हैं लूघर क्या कहते हैं लूघर तो अपनो सुत मतलब अपना खुद का बेटा क्या करता है मुख लूघर दई है जला देता है पड़ो रहे धनधाम और भजन बिन है चोला बेकाम अपना खुद का बेटा आग लगा के आता है धन नहीं जाता बाहन नहीं जाते जमीन जाय जात नहीं जाती पत्नी नहीं जाती पुत्र नहीं जाता तो ये सरीर जाता है बताओ जाता है अरे खुद का सरीर नहीं जाता तो कहां तक जाता है देह चिता याम देह चिता तक जाता है और चिता में ये 60 किलो ये 70 किलो ये 80 किलो ये 90 किलो ये 100 किलो का सरीर चिता में जल करके इतना लंबा चोड़ा मोटा तगड़ा सरीर एक लोटे में समा जाता है समाता है की नहीं जल गए अभी तो इतने लंबी चोड़े हैं बैठने के लिए इतनी जगए लग रही है फिर जब जल गए तो इतने से हो जाते हैं लोटे में राक को भरके हमारे सरी सरीर की गंगा जी में पहुंच जाते हैं बहा दिया जाता है तो जिस सरीर को हम बहुत सम्हाल के रखते हैं यह सरीर भी हमारे साथ नहीं जाता तो देहस्चिता याम देहस्चिता तक जाता है परलोक मारगे धर्मा निगो गच्छती जीव एका बड़ा कंजूस राजा था तो बड़ा चाट अब उसकी पतनी उससे परेसान पतनी अपने गुरु जी के पास पहुंची एक संत जी संत जी संत जी से का की मात्मा जी हमारे जो पतिदेव हैं तो बड़े अच्छे लेकिन हैं बड़े जूस ना कभी दान करें ना पुन्य करें बस धन कमा की जोड़ते जा रहे हैं जोड़ते जा रहें ना खुद पे खर्च करें ना बच्चों पे खर्च करें ना राज्य पे खर्च करें तो गुरु जी कुछ क्रपा करून को समझा दो संत जी ने का ठीक है चिंता मत करो आज शाम को मैं आऊंगा अब संत जी राजा दूंडय और राजा अपने काम धाम में राज़ी के कुई काम व्यस्थ था संत जी आए राजा ने प्रणाप किया संत जी यह राजा को एक एक सुई दी सुई समझते हों कपड़े सिलने वाली एक सुई दे दी और राजा से कहां महाराज मैं जा रहा हूं इस प्रथवी को छोड़के मेरा समय पूरा हो गया कभी भी मर सकता हूं इसलिए काम करना यह जो मेरी सुई है मैं तो ले जानी सकता तुम ले आना तब तो राजा ने जल्दी जल्दी में कह दिया ठीक है संत जी वहां से चले गए रात में राजा जब सोने गए तो सोते सोते सब विचार करने लगे कि आज क्या क्या हुआ जब बिचार किया तो पता चला कि संत जी सुई दे गए हैं पर समझ में यह नहीं आ रहा कि खुद संत जी जब सुई को नहीं ले जा सकते तो मैं कैसे सुई को ले जाओंगा क्योंकि इस दुनिया में जो आता है वो खाली हाथ आता है और जो जाता है वो भी खाली हाथ जाता है जब सुई को नहीं ले जा सकते एक छोटी सी तो हम क्या ले जा सकते हैं राजा को समझ में आ गया कि व्यक्ति के साथ कुछ नहीं जाता व्यक्ति के साथ केवल व्यक्ति के सुन्दर कर्म जाते हैं व्यक्ति के धर्म जाता है और जो थोड़ा-थोड़ा भगवान का नाम हम कभी-कभी लेते हैं वो भगवान का नाम हमारे साथ जाता है बाकी सब इसी प्रत्वी पर रखा रह जाता है यहीं पर मिट्टी में मिल जाता है इसलिए व्यक्ति को चाहिए कि वो थोड़ा थोड़ा भजन अपनी जीवन में करता रहे सुगदेव जी माराज ने समराट करमयोगी परिक्षत को इस तरह से समझाया है कि माराज व्यक्ति अपना जीवन ब्यर्थ के कारियों में नश्ट कर देता है पर व्यक्ति को जो करना चाहिए व्यक्ति वो नहीं करता और करना क्या चाहिए, कहा व्यक्ति को भजन करना चाहिए, व्यक्ति को भजन करना चाहिए, इस तरह से श्री शुक्देव जी ने परिक्षत को समझाया है, और अंत में बताया है कि महराज हरिनाम संकीरतन ही इस जीवन का सार है, संसार के जितने भी सुक हैं छणे जिस सुक का कभी अंत नहीं होता उसे अनन्त सुक कहते हैं और भगवन की नाम संकीरतन से या भगवान की क्रपा से उस अनन्त सुक की प्राप्ति होती है